इस तरह से उल्लू का दिखना माना जाता है शुब सूचक उल्लू को माता लक्ष्मी का वहन माना गया है उल्लू को लेकर हमारे समाज में कई तरह की माननेताएं प्रचलित हैं उल्लू को अक्सर रात का राजा कहा जाता है और उसे अच्छा या बुरा होने का पूर्वा भास हो जाता है शकुन शास्त्र के अनुसार उल्लू का दिखना कई जगह शुब माना जाता है तो कई जगह अशुब भी माना गया है जैसे अगर आप किसी यातरा पर जा रहे हैं और रास्ते में उल्लू दिख जाए तो यह धन प्राप्ति का संकेत होता है वहीं अगर उल्लू घर आ जाए तो यह हानिकारक माना जाता है इससे घर की उन्नती रुख जाती है आईए जानते हैं कि उल्लू का दिखना कब-कब कहा कहा शुब संकेत माना जाता है हलाकि सफेद उल्लू कम ही देखने को मिलते हैं लेकिन अगर दिख जाये तो जीवन की समस्याएं खत्म हो जाती है अगर आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं चल रहा है तो सफेद उल्लू का दिखना एक संकेत होता है कि आप कुछ सकरात्मक समाचारों की अपेक्षा कर सकते हैं सफेद उल्लू को दिवंगत लोगों की आत्मा से जोड़ कर भी देखा जाता है अगर आप सफेद उल्लू देख लेते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पितर आपके साथ हैं तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है उल्लू का लगातार देखना या आपकी नजर उल्लू से मिल जाना ये इस बात का संकेत है कि आपके जीवन में अचानक से खुशियां आने वाली हैं साथ ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है वहीं अगर आप काम के लिए जा रहे हैं और आपको बाई तरफ उल्लू दिखाई दे जाए तो ये भी शुब संकेत माना जाता है माना जाता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वह सफलता पूरवक पूरा हो जाएगा अगर दाई तरफ उल्लू दिख जाए तो यह शुभ नहीं माना जाता इसका मतलब है कि आपको कुछ और समय रुक जाना चाहिए दिन में उल्लू दिखना रात के समय जागने वाले उल्लू को अगर दिन में देख लें तो यह भी शुभ सूचक माना जाता है इसका मतलब है कि भाग आपका साथ देने के लिए तैयार है साथ ही आपके जीवन में सकरात्मक बदलाओं होने वाले हैं और जल्द ही शुब समाचार मिलने वाला है उल्लू जब दिन में दिखाई दे जाए तो यह आपके द्रिष्टिकोन को भी बदलता है काम के समय में आपको पता लग जाता है कि कौन सा फैसला आपके लिए सही है और कहां आप गलत कर रहे हैं इन दिशाओं में उल्लू का दिखना होता है शुब अगर दक्षिन पश्चिम दिशा में उल्लू दिख जाए या आवाज आ जाए तो यह आर्थिक संकट का सूचक माना जाता है वहीं पूरू की दिशा से उल्लू की आवाज आए या इस दिशा में उल्लू दिख जाए तो यह आर्थिक लाब का भी सूचक माना गया है माना जाता है कि इन दिशाओं में उल्लू का दिखना आपके जीवन में धन से सम्बंधि सभी समस्याओं का अंत कर देता है अगर आपको दक्षिर दिशा से उल्लू की आवाज आ जाए या इस दिशा में उल्लू दिख जाए तो इसका मतलब है कि आप शत्रूओं पर विजय प्राप्त कर लेंगे रात में उल्लू का दिखना रात के राजा उल्लू को अगर आप रात में देखें तो ये भी शुब माना जाता है आप अपने आपको एक भागिशाली व्यक्ति मान सकते हैं आपको सभी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी और करियर में प्रगति होगी रात के समय उल्लू की आवाज सुनाई दे जाए तो इसका मतलब है कि आने वाले दिन आपके लिए अच्छे होने वाले हैं और आपको हर छेतर में सफलता मिलेगी उल्लू का रास्ता काटना अगर आप कहीं जा रहे हैं और तभी उल्लूर रास्ता कार जाए तो ये एक अच्छा सगुन माना गया है इसका मतलब है कि आपका अटका हुआ धन प्राप्त होने वाला है और पुराने करजों से भी मुक्ति मिलने वाली है वहीं अगर आपके उपर से उल्लू उर जाए तो ये एक संदेश है कि आपको अपने जीवन को नए तरीके से देखने और समझने की जरूरत है आपके जीवन में जो भी समस्याएं हैं वो खत्म हो जाएंगी और जल्दी आपको शुक और शान्ती मिलेगी सपने में उल्लू देखना उल्लू अगर किसी रोगी को छूते हुए निकल जाए या फिर उसके उपर से उर जाए तो बताया जाता है कि गंभीर से गंभीर रोग भी दूर हो जाता है वहीं सपने में भी उल्लू के महत्तो को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए अगर आप सपने में उल्लू को देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको अपनी समस्याओं का समाधान जल्द ही मिलने वाला है साथ ही आपके अंदर ज्यान की वृद्धी होने वाली है जिससे आप खुद की छमता पर विश्वास करना शुरू कर देंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा मालक्षमी का वहान है उल्लू मालक्षमी की कृपा आप सभी पर बनी रहे ऐसी हमारी कामना है दोस्तों हमारे ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले यदि आपको किसी विशे पर वीडियो बनवाना है तो कॉमेंट बॉक्स में जाकर हमें जरूर लिखे